अस्सलाम वालेकुम। आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ shahi sheermal बनाने की रेसिपी। बहुत ही आसान तरीके से बहुत ही अच्छे शीरमाल आप घर पर बना सकते हैं और बिल्कुल मलाई जैसी आपकी शीरमाल बनकर तैयार होगी। तो चलिए देखते हैं shahi sheermal बनाने के लिए हमें क्या-क्या चाहिए और हमें इसको किस तरह से बनाना है।
सबसे पहले हमें yeast को एक्टिवेट करना है, तो एक बोल ले लेंगे और इसमें एक टीस्पून yeast डालेंगे। मैं यहाँ पर ऑल टाइम की एक्टिव ड्राइड yeast यूज़ कर रही हूँ। अब yeast को एक्टिवेट करने के लिए एक टीस्पून पिसी हुई या फिर दानेदार शक्कर डाल देंगे और आधा कप इसमें डाल देंगे पानी। इसमें Luke वार्म यानी कि गुनगुना पानी डालेंगे, ठंडा पानी यूज़ नहीं करेंगे। अब इसको ढक कर रख देंगे 10 मिनट के लिए, जिससे कि yeast activate हो जाएगी। तो यहाँ पर इसको रखे हुए 10 मिनट हो चुके हैं और हमारी yeast activate हो चुकी है। ये देखिए इसमें बहुत अच्छे से झाग सी बन गई है। जब इस तरह से झाग बन जाए आपकी yeast में तो समझ लीजिए आपकी yeast activate हो गई है, और अगर झाग नहीं बनी है तो फिर आपको दूसरा मिक्सचर बनाना होगा। Yeast को एक्टिवेट करना एक ज़रूरी प्रोसेस होता है, तभी yeast अपना काम कर पाती है, वरना फिर इसको यूज़ करना बेकार हो जाता है।
अब हम यहाँ पर एक बोल लेंगे और इसमें डालेंगे 3 कप मैदा यानी कि all purpose flour. Weight में मेजर करेंगे तो तकरीबन ये 500 ग्राम मैदा है, आधा किलोग्राम मैदा है। अब इसमें डाल देंगे आधा कप देसी घी। देसी घी में ये शीरमाल बेस्ट बनती हैं, तो कोशिश करेगा कि देसी घी ही यूज़ करें। आधा कप पिसी हुई शक्कर डाल देंगे और आधा कप डाल देंगे इसमें Milk powder. Milk powder से टेस्ट बढ़ जाएगा इसका। 1 टेबल स्पून kewra water या फिर कोई भी फूड एसेंस डालेंगे। आधा टीस्पून छोटी इलायची का पाउडर डालेंगे और 1 टीस्पून डालेंगे baking powder. Yeast और sugar का जो हमने मिक्सचर बनाया था वो भी इसमें डाल देंगे और एक अंडा डाल देंगे। थोड़ा सा इसमें से बचा लेंगे, egg wash के लिए इसको यूज़ करेंगे। तो 1 टेबल स्पून के करीब मैंने बचा लिया है। इसमें मैं 1 टेबल स्पून दूध डाल दूँगी और egg wash रेडी करके साइड में रख दूँगी। अब हमें इन सभी Ingredients को मिला लेना है। तो कोशिश करिए कि अभी आप इसमें कुछ भी ना डालें, सिर्फ अभी इन सब Ingredients को मिलाएं, क्योंकि इसमें बहुत कम अब दूध की ज़रूरत होगी। अब जो आप इसको गूंदेंगे वो दूध से गूंदिएगा, जितना भी चाहिए वो दूध यूज़ करिएगा। लेकिन मुझे ऐसा लगता है कि इसको गूंदने में जो इंग्रेडिएंट मैंने यूज़ कर रहे हैं वो सफिशिएंट हैं, बस 1 से 2 चम्मच इसमें दूध जाएगा। दूध डालेंगे तो टेस्ट बढ़ जाता है शीरमाल का, वैसे आप पानी भी यूज़ कर सकते हैं। तो हम इसको अच्छी तरह से गूंद लेंगे। तो यहाँ पर हमने इसको गूंद लिया है और इसको गूंदने में बस 2-3 चम्मच दूध का इस्तेमाल हुआ है। आप ज़रूरत के हिसाब से दूध यूज़ कर लीजिएगा जितना आपको ज़रूरत महसूस होती है। और अब हम इसको रख देते हैं ढककर कम से कम 1 घंटे के लिए। ये बहुत ज़्यादा फर्मेंट तो नहीं होगा क्योंकि हमने इसमें काफ़ी ज़्यादा घी इस्तेमाल करा है, लेकिन फिर भी 1 घंटे के लिए हम इसको रख देंगे। उसके बाद हम इसकी शीरमाल बनाएंगे।
तो यहाँ पर हमारे डो को रखे हुए तकरीबन 1 घंटा हो चुका है। तो अब हमें इसको थोड़ा सा स्मूथ कर लेना है। तो थोड़े से इसमें पंचेस और लगा देंगे, थोड़ा सा इसको और गूंद देंगे एक डेढ़ मिनट के लिए। अच्छे से इसको गूंद लेंगे, एकदम चिकना सा कर लेंगे।
तो हम इसको रोलिंग सरफेस पर इस तरह से बढ़ा बढ़ा कर इस तरह से लंबा सा शेप दे देंगे और इसके हम पोर्शंस कर लेंगे छोटे छोटे। तो नॉर्मल जो आप चपाती का पेड़ा लेते हैं इतना बड़ा हम इसका पोर्शन ले लेंगे और इसका पेड़ा बना लेंगे। जितना हमारा ये डो है इसमें हमारे तकरीबन 9 से 10 शीरमाल आराम से बन जाएंगे। अब हमें इसको रोल कर लेना है। तो इसको रोल करने के लिए इसको बहुत पतला नहीं बेलेंगे, थोड़ा सा मोटी साइड पर इसको बेलेंगे। अभी जब ये थोड़ा सा ही बेलेगा हमें इसके ऊपर पानी लगा देना है, क्योंकि हमें इसके ऊपर ड्राई फ्रूट्स चिपकाने हैं। हम शाही शीरमाल बना रहे हैं तो ड्राई फ्रूट्स यूज़ करेंगे, जिससे कि इसमें और शाहीपन आएगा, रॉयलनेस आएगी। तो तकरीबन एक टेबल स्पून के करीब मैंने इसके ऊपर ड्राई फ्रूट्स रखे हैं। जितने आपके शीरमाल के ऊपर आ पाएँ उतने आप इसके ऊपर रख लीजिएगा और इसको प्रेस कर दीजिएगा हाथों से, जैसे कि जो शीरमाल है वो अंदर तक अच्छे से चिपक जाएंगी। और अब इसको हम बेल लेंगे। तो इसको हम हल्के हल्के हाथों से बेल लेंगे। इसको हमें बहुत बड़ा नहीं बेलना है, बहुत पतला नहीं बेलना है, इन सब बातों का ध्यान रखना है। वैसे आप बड़ी शीरमाल भी बना सकते हैं, मैं यहाँ पर छोटे ही साइज़ की बना रही हूँ। अब मैंने जो अंडा बचा लिया था एक टेबल स्पून, उसमें मैंने एक टेबल स्पून दूध डाल दिया है। तो उसको अच्छी तरह से मिला दिया है और इसको हम अप्लाई कर देंगे शीरमाल के ऊपर। ये egg wash है, इसको हम अप्लाई करेंगे जिससे कि शीरमाल पर अच्छा सा रंग आता है। अगर आप अंडा यूज़ नहीं करना चाहते हैं यहाँ पर तो फिर आप दूध का इस्तेमाल कर सकते हैं। और यहाँ पर आप शीरमाल की थिकनेस देख सकते हैं, मैंने थोड़ा सा मोटा ही रखा है इसको। और यहाँ पर मैंने एक बेकिंग डिश तैयार कर ली है, इसके ऊपर हमें इसको रख देना है। तो उधर अवन को मैंने 180 डिग्री सेंटीग्रेड पर 10 मिनट के लिए प्री हीट होने के लिए रख दिया है। आप इसको तवे के ऊपर भी बना सकते हैं, जैसे कि नॉर्मल हम पराठा सेकते हैं इस तरह से आप इसको सेक सकते हैं।
अब हम इसको बेक कर लेते हैं 180 डिग्री सेंटीग्रेड पर, अपर और लोअर दोनों रॉड्स ऑन करके 10 से 12 मिनट के लिए। वैसे ओटीजी ओवन की टाइमिंग्स अलग अलग होती हैं, तो आप इसको चेक करते रहेगा। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं हमारी शीरमाल अच्छी तरह से बेक हो चुकी है, बहुत अच्छा सा इसमें कलर भी आ चुका है। तो अब हम इसको निकाल लेते हैं और अपनी शाही शीरमाल को हमें ओटीजी से निकाल कर फ़ौरन नॉर्मल पानी में डिप करना है। डिप करके फ़ौरन ही बाहर निकाल देना है, आपको रोकना नहीं है पानी के अंदर, और फ़ौरन ही इसको देसी घी में डिप कर देना है। तो दो प्लेट्स रेडी रखिएगा, एक प्लेट में नॉर्मल पानी रखिएगा और दूसरे में रखिएगा देसी घी। नॉर्मल पानी में फ़ौरन डुबोइएगा, फ़ौरन निकाल दीजिएगा और देसी घी में डुबो दीजिएगा। बस तीन चार सेकंड के लिए देसी घी में इसको रोकिएगा और इस तरह से किसी जाली के ऊपर रख दीजिएगा, जिससे कि जो भी एक्स्ट्रा घी है वो रिमूव हो जाएगा।
तो इस तरह से आप देख सकते हैं बहुत ही बेहतरीन हमारी शाही शीरमाल बनकर तैयार है। इसको मैं सर्व कर रही हूँ देगी मटन कोरमा के साथ। अगर आपको इसकी रेसिपी चाहिए तो मुझे कमेंट बॉक्स में बताइएगा, इंशाल्लाह मैं आपके साथ शेयर करूँगी। और आप देख सकते हैं हमारी शीरमाल का कितना अच्छा टेक्सचर आया है, बहुत ही टेस्टी ये शीरमाल बनती है और किसी भी डिश का, किसी भी कौरमे का टेस्ट इसके साथ दुगना हो जाता है।
और मैं आपको इसकी सॉफ्टनेस भी दिखाती हूँ। बिल्कुल सॉफ्ट शीरमाल बनी है, बहुत अच्छी शीरमाल बनती है। तो आप भी ट्राई करिएगा और मुझको अपनी फीडबैक दीजिएगा आपकी shahi sheermal कैसी बनी। रेसिपी अच्छी लगी है तो प्लीज़ लाइक करिएगा, फैमिली और फ्रेंड्स में शेयर ज़रूर करिएगा। फेसबुक पेज और इंस्टाग्राम पेज को भी फॉलो कर लीजिएगा। वीडियो देखने का शुक्रिया। अल्लाह हाफ़िज़।